हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एडगर है मैं मनोविकार तक गया, सेक्स रोग तक गया, सम्मोहन तद्मिया, नशामुकी तक गया, NLP ट्रेनर और कोच हूँ मैं आपको बताने वाला हूँ आज एंग्जाइटी, चिंता, डिप्रेशन, निराशा और सम्मोहन उक्चार इसके बारे में आज करिक परीप एंग्जाइटी और डिप्रेशन, मतलब चिंता रोग और निराशा ये बिमारी के काफी लोग परेशान है बिमारी से और इसके लिए दवाईयां तो है और उसके साथ साथ मांस उक्चार और सम्मोहन उक्चार पर जरूरी है तो उसके लिए सम्मोहन उक्चार जोए मैं आप यह आपको बताऊंगा आपने वह प्रेक्टिस करो जिसको ये प्राब्लेम है उसको ये शेर करो तो ये मैं सम्मोन का directly इलाज कैसा करते मैं अभी demonstrate करने वाला हूं तो मैं बार-बार बार-बार आपको ऐसा बोलूँगा कि relax तो relax इसका मतलब शिठील करना शरीर पूरा धिला कर देना मैं बार-बार-बार-बार बुलूंगा deep deep मतलब गहरा deep इसका मतलब आप गहरी-गहरी संहोना अस्ता में अंदर अंदर जा रहा है और अंधिरा अंगरा आपको के सामने आ रहा है ऐसी कलपना करना है अब और स्लीप जब मैं बोलूंगा तब गदी पर लेटे है सो रहे है और यहाँ आँजी कलपना करना सूने कर नहीं तो मैं बोलूँगा रिलाक्स स्लीप और डीप कर पर बोलते बोलते संभून की प्रक्रिया अब यह आराम कुर्सी में बैटे हूँ है ना और ये सम्मोहन की प्रक्रिया धिरे-धिरे हम करेंगे आप सम्मोहनवस्ता में जाएंगे और उसको डीप करना है घहराई में लेकर जाना है तो मैं एक से दस्त गिंटी करूंगा और गैसी जैसी गिंटी बढ़ते जाएंगे व और subconscious mind उपर सामने आता है जैसा और उसको हम सूचना देते subconscious mind receptive है कोई भी बात उसको बुली तो वो उसका स्वीकार कर लेता है subconscious mind उसके पास में logic नहीं है उसके पास में अच्छा बुरा नहीं है मैं आपके subconscious mind से बात करूंगा और बाद में फिर में आपको इसके साथ साथ ONG करने लिए तो आपने have a place करना है मिलाब उस समय देखना है अपने आपको अपने आपको सुनना है अब जो इस सोकर रहे वो सुनना है लोग आपसे जो सुनने का है और अपने आपको feel करने का है जैसा मैं बूलूँगा आपको खुशी लग रही है happiness है enthusiasm है relaxed है तो अपने आपको काम है quiet है वह आपको feel करने का तो आपको देखना है सुनना है और feel करने का आपको लेटना है एक्डम relax आखे बंद करना है और पंज है न पैर के पंज ऐसे करो और हाथ जो है ऐसे रख्या पैर के उपर रख्यों और मिरी आवाज सुनो कि बाकि कोई भी आवाज सुनने की नहीं जुसरी कोई भी आवाज के तरफ ध्यान देने का नहीं पूरा बदन रलाक्स करुए। ать है पहेरों के अंगुथे, अंगुथे, रलाक्स हो गेज ज़रों में खालवे, आप् के तलवे, रलाक्स हो गेज़ों खालवे, ज़रों में हुए। पहरों के पंजे तलवे और अंगुठे रलाक्स होगे, कुटने रलाक्स करो, दोनो पहे रलाक्स करो, दोनो पहे रलाक्स होगे, पेट रलाक्स करो, पेट रलाक्स होगे, कमर रलाक्स करो, पेट रलाक्स होगे, पेट रलाक्स करो, पेट रलाक्स होगे, सीना रलाक्स करो, सीना रलाक्स होगे, कंधेर रलाक्स करो, कंधेर रलाक्स होगे, दोनों हाथ रलाक्स करो, दोनों हाथ रलाक्स होगे, गर्दन रलाक्स करो, गर्दन रलाक्स होगे, जबड़ा रलाक्स करो, जबड़ा रलाक्स होगया, गाल रिलेक्स करो, आखे रिलेक्स करो, आखे रिलेक्स हो गई, माथा रिलेक्स करो, माथा रिलेक्स हो गया, पुरा छेहरा रिलेक्स करो, चेहरा रिलाक्स हो गया आखे रिलाक्स, चेहरा रिलाक्स, बदन रिलाक्स, सी रिलाक्स आप गरी गरी सम्मोन अस्ता में जा रहे हो आखे रिलाक्स, बदन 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 रिलाक्स दीप सम्मोन उस्ता में चले जाएंगे एक दो तीन चार वो धाव यह डिपर आट चे साफ आट और यह डिपर इंगे रिपसिर नू दास, And now, sleep, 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 deep. मैं अभी आपको कुछ सूचना है देने जा रहा हूँ, वो सूचना अच्छी तरह सुनना है, अभी आपका सबकॉण्शस माइड बहुत रिसेप्टी हो चुका है, सबकॉण्शस माइड मेरे सूचनाओं का पुरा स्फीकार करेंगा, मैं भी आपको कुछ सूचना जा रहा हूँ, वो सूचना का आपने स्फीकार करना है, आपको बहुत ही शान्त शान्त, रिलाक्स, रिलाक्स और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपको बहुत ही शान्त शान्त, रिलाक्स, रिलाक्स, और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपको बहुत ही शान्त शान्त, रिलाक्स, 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 और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपको यह पता है, कि जीवन जिने के समय, काफी सारी समस्या आया सकती है, जीवन जिने के समय, काफी सारी समस्या आसकती है, आप शक्तिशा लिये रूप से हर समस्या का सामना कर रहे हो, आपको यह पता है कि जीवन जीने के समय काफी सारी समस्याइं आ सकती है और वह समस्या का सामना आप पुरे शक्तिशाली रूप से कर रहे हो आपको यह पता है कि जीवन जीने के समय काफी सारी समस्याइं आ सकती है आप वह समस्या का सामना शक्तिशाली रूप से कर रहे हो रोज रात को आपको गहरी गहरी नीन आती जारेंगी और सुबह उटने के बाद में आपको बहुत ही फ्रेश लग रहा है एन्थूजास्तिक लगा है एन्रडेटिक लग रहा है रोज रात को आपको गहरी गहरी नीन आ रही है और सुबह उटने के बाद में आपको बहुत ही फ्रेश एन्थूजास्टिक एन्रडेटिक और बहुत खुशियां ऐसा महूल आपको दिख रहा है और लग रहा है आप एकदम रिलाक्स्ट हो मन बहुत ही खुशी में है बहुत ही खुश है बहुत शान्त मन है और बहुत ही एनरजी वाला मन है आप बहुती रिलाक्स फील कर रहे हो, बहुती अच्छा लग रहा है, बहुती खुश, बहुती समाधन, बहुती रिलाक्स ऐसा आपको लग रहा है रोज रात को आपको गहरी गहरी नहीं आते जाएंगी, और सुबह उठने के बाद में आपको बहुती फ्रेश फ्रेश लगेंगा, अच्छा लगेंगा, एंथूजियास्टिक लगेंगा, एनर्जेटिक लगेंगा मन में आपको खुशी आएं, खुशी आ रही है, कभी सारे दोस्तों से आप मिल रहे हो, काम कर रहे हो, घूम रहे हो, फिर रहे हो, बहुती अच्छा लग रहा है आप, बहुती फंटास्टिक अभी आप लोगों के साथ में हैं, तो कलपना करो कि आप कुछ लोगों के सामने खड़े हो, बहुती खुश आप हो, उनके साथ में बातचीत कर रहे हो, तो आपको ये देखना है कि वो कौन से कपड़े पहने उन्होंने, आपने कौन से कपड़े पहने हैं, वो कहां पूरा देखो, क्लियर पिक्चर देखो कि कौन सी जगा पे आप खड़े हैं, वो लोग आपसे क्या बाच्चित कर रहे है, वो सुनो, आप क्या बाच्चित कर रहे हैं, वो सुनो, और आपको ऐसा पील हो रहा है, वहरी खुशियाँ, वहरी जौय, हैपिनस, रिलाक्स, बहु बहुती आनन्दार है। बहुती खुश, ऐसा भी आपको लग रहा है। जवर्दस्त. वाव, wonderful बहुत अच्छल लग रहा है। आपो काम करने में बहुती मजार है। अब काम बहुती ताकस से कर रहे हो। उत्साह से कर रहे हो। खाना खाने में, घुमने फिरने में, बच्चों से बात्चित करने में, बहुत मजारा है, बगध खुश नजरा है वाब, बहुत खुश ही लग रही है, तो लोगों के साथ में भी आप बहुत हो, मजारा है, वटनरफुल, आपका आत्म विश्वास बढ़ चुका है, आत्म पीस अप । मन की शानती है, सब चिन्ता है हड़ए, आपका मालूम है कि कोई भी समष्य आ गई, तो उसका सामना में कर सकता हूं, वो उसका उसका हल में निकाल सकता हूं, ये आपको बता है, कोई चिन्ता नही है, पोधिश रहने माला है, वोँ बता नहीं है, जो अभी बरतमान में रहना है और बरतमान में रहना है और बरतमान में रहना है बहुत ही खुश्यार लोगों के साथ में इसलिबरेट करना है हसी मजा करना है अब बहुत ही मजा कर रहे हो बहुत खुश नजरा रहे हो आनंदी हो समाधानी हो बहुत ही रिलाक्स रिलाक्स रिलाक आप सुभा उट्टे हो तो बहुत ही खुश रहते हो काम पेजाते हो खाना पिना करते हो बच्चों से खेलते हो वह तो मजा रहा है अभी मैं आपको एक कलपना करने के लिए बोल रहा हूं कि आप एक बलून में बैठे हो बहुत ही कमफरड़ेबली आप बलून में बैठे हो मजा रहा है बलून को एक खिड़की है और बलून के बहार एक और उमेश खड़ा है जो दूसरी उसकी प्रतिकूरती है आपको जैसा चाहिए वैसा है बहुत ही खुश, उच्छाइट, रिलाक्स्ट, इंटिक्रिटीव है जैसा उमेश बाहर खड़ा है उसको आप देख रहे हो जैसा आइडियल आपको जो ideal चाहिए वो ideal उमेज बाहर है और वो भी खिड़की से गुब्बारे के अंदर, reconst forgetting बलून के अंदर आ रहा है उसने कोशिश किया खिड़की से अंदर उतर रहा है और वो आपके बदन में वो एक रूफ हो गया पुरा एक रूफ हो गया अभी आप बोद नया उमेश बन गए हो एक नया उमेश है जो बगजा है, बोद रिलाक्स्ट है, बोद हैपी है, चन्तुष्ट है मज़े हाँ लाइफ में, एंजोए कर रहा है लाइफ को, ऐसा उमेश, नया उमेश बन चुका है आपको बता ही है कि आपको सबसे जादा खुशी जो होती है वो लोगों को मदद कर रहनी होती है लोगों के जिवन में जब आप कुछ मदद कर दो होती है तो आप ऐसे इंसानों कि लोगों के जिवन में कुछ ना खुछ उनको चाहत जो उनकी है उसमें मदद कर रहे हो, उनको मिला के दे रहे हो, उसमें भी आपको बत मजार है, जवर्दस्ट, वंडरफुल, बहुत जवर्दस्ट, वो एक रूफ हो गया, विन्या ट्रांस्फॉर्म्ड उमिष्क तैर हो गया, अभी मैं एक से तिन तक इन्ती करत हो, जैसे जैसी गिंपी बढ़ते जाएंगी वैसी वैसी आपकी जो अवस्ता है, एंथूजियाजम, एनरजी, उत्सा जो है वो आर बढ़ता जाएंगा, और एक नया उमेश उभर के आएंगा, ट्रांस्फॉर्म बन नया, एक, दो, और तीन पुरा नया उमेश बन चुका होगा, बहुत रिलाक्स अभी मैं तीन से एक तक उल्टी गिंती करूँगा, जैसे जैसे गिंती कम कम होती हैंगी वैसे वैसे आपकी संभवनों स्था खुल जाएगी, और आपको जागा जाएगी, जागाने के बाद में आपको फ्रेश लगेंगा, अच्छा लगेगा, त इस तरह की एक्सरसाइज जो है, वो चार बार रोज करनी है, सुबह, दोपर को, शाम को, रात को, जैसे एक हचार बार करेंगे न, टोटल, तो आपको डिफिनेटली बिना दभए का फायदा होगा, एंग्जाइटी और डिपरेशन में, तो आपको भी चाइस करना है कि चि आपके संपर्ग में काफी ऐसे दोस लोग होंगे या परिचित होंगे कि जिनको चिंता रोग है, एंग्जाइटी की बिमारी है, या डिपरेशन है, तो उनको ये वीडियो जरूर शेर कीज़ेगा, मेरा सपना है कि पूरा भारत देश को, ये मांसिक बिमारी हैं उनसे क्ल कारे में डाले हुए, वह फोबिया के, सोशल एंग्जाइटी, पैनिक अटक्स, उसके है, फिर मोटा पा कम करने के वीडियो दे, मांसिक बिमारी होंगे, काफी सारे वीडियो दे, वीडियो लोगों को सुनो, शेर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ताकि एक अच्छा भारत बनाने में, मैं खड़ा हूँ, मेरे साथ में आप भी खड़े रहेंगे, so thank you very much.